हेलो नमस्ते, जय श्री कृष्णा। और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब एकदम ठीक होंगे। आज हम यूज़ करेंगे पुरानी लेस का, जो हमारे पास बहुत ही सारी लेस पड़ी रहती है कोई भी साड़ी की या कुछ सूट में से निकली हुई। तो मैंने यहाँ पे लेस को लिया है और उसे इस तरह से ट्वेल्व इंच में कट कर लिया है तीन पार्ट में, और उसे हमें तीनों को इस तरह से अटैच कर लेना है एक दूसरे के साथ। अब ये देखिए इस तरह से हमें तीनों को अटैच कर लेना है। अब हमारे तीनों पार्ट अटैच हो चुके हैं। तो उसके बाद हमें क्या करना है, तो यहाँ पे हमें फॉर्म सीट और नॉन when तीनों को साथ में लेके इसे अटैच करके क्विल्ट कर लेना है। और क्विल्ट करने के बाद हमें यहाँ पे इसके जैसा ही जो आप कलर लेना चाहे वो कलर का आप four point five by twelve inch का एक और पार्ट लेना है और उसे इस तरह से हमें क्विल्ट कर लेना है, रेडी कर लेना है और फिर इसके साथ अटैच कर लेना है। उसके बाद हमें उसी मेज़रमेंट का एक और क्विल्टेड पार्ट लेना है, फॉर्म सीट और नॉन के साथ अटैच किया हुआ twelve by eleven point five inch का, जो हमने फर्स्ट लेस वाला लिया है उसी की सेम मेज़रमेंट है हम यहाँ पे दूसरे पार्ट की। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो पार्ट हमने लिया है उसे अटैच किया हुआ उसी बेल्ट के साथ हमें इसे भी अटैच कर लेना है। और उसके बाद हमें अटैच करने के बाद यहाँ पे हमें एक और बेल्ट लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे मेज़रमेंट लेके इसके मेज़रमेंट का ही बेल्ट हमें कट करना है। यहाँ पे तीन जो एक साइड हमारा अटैच हो चुका है और जो तीन साइड हमारी ओपन है उसी ओपन साइड का हमें मेज़रमेंट लेना है। तो उसका मेज़रमेंट है हमारा thirty six point thirty six by three point five inch. ये देखिए इस तरह से। अब इसी बेल्ट को हमें जिप के साथ अटैच कर लेना है। ये देखिए हमें यहाँ पे जो बेल्ट है हमारा उसी बेल्ट के तरह लंबी जिप हमें लेनी है और उसी बेल्ट में हमें अटैच कर लेनी है और फिर प्रेस स्टिच कर लेनी है और उसके साथ हमें रनर को भी इंसर्ट कर लेना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, जो जिप वाला पार्ट है वो लेस वाले पार्ट की साइड रखना है और फिर इसे इस तरह से सीधा हमें अटैच कर लेना है और फिर इसी तरह हमें दूसरे पार्ट साइड भी अटैच कर लेना है। अब हमें जो हमारी तीन साइड ओपन है उसी तीन साइड की साइड हमें ये जिप वाला पार्ट है जो उसे अटैच करते जाना है। इस तरह से राउंड में पूरे में अटैच कर लेंगे हमें इसे। ये देखिए इस तरह से। अब हमारा तीनों साइड स्टिच हो चुकी है, अटैच हो चुका है। अब इसी तरह हमें ऊपर वाला पार्ट जो हमारा है उसे भी इसी तरह हमें जॉइंट कर लेना है इसके साथ, जो हमारा पार्ट है उसी के साथ। तो अब हमारा दोनों पार्ट ऊपर और नीचे का दोनों पार्ट हमारा अटैच हो चुका है। अब इसे हम ओपन कर लेंगे और फिर जो हमारा जिप वाला पार्ट है वहाँ पे हमें इस तरह से प्रेस स्टिच कर लेंगे टॉप स्टिच लगा के।
ये देखिए इस तरह से। अब हमारे टॉप स्टिच भी हो चुकी है और हमारा बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी है। तो हम इसे सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए कितना प्यारा हमारा बन ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हुआ है। तो आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। ऐसे ही नए वीडियो के साथ, नए आइडिया के साथ हम रोज़ मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।